हेलो स्टूडेंट, आपने पिछली क्लास में लिविंग एंड नॉन लिविंग में क्या डिफरेंस होते हैं, किसके आधार पर लिविंग कहा जाता है, किसके आधार पर नॉन लिविंग कहा जाता है, उनके क्या करैक्टरिस्टिक होते हैं जो एक दूसरे से अलग करते हैं। अब आप पढ़ोगे diversity in the living world. Diversity की बात आती है। डाइवर्सिटी मतलब कि देखो आपके चारों तरफ इतने एनिमल, इतने प्लांट, बैक्टीरिया, फंजाई, ये सारी चीज़ें प्रेजेंट हैं। अब इनको स्टडी करना, इनको स्टडी करना वही हमारी डाइवर्सिटी कहलाती है। बात करते हैं बायोडाइवर्सिटी की, तो बायोडाइवर्सिटी में जितने भी प्रकार के पृथ्वी पे ऑर्गेनिज्म हैं उनकी स्टडी जो करते हैं वो कहलाती है बायोडाइवर्सिटी। दे रखा है ना, the refer of to biodiversity और the number and types of organism present on earth, जो पृथ्वी पर प्रेजेंट होते हैं डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म, वो डाइवर्सिटी कहलाती है। अब बात करते हैं बायोडाइवर्सिटी की। बायोडाइवर्सिटी में टोटल स्पीसीज अगर देखी जाती हैं तो 1.7 से लेके 1.8 मिलियन, मतलब कि 17 लाख से 18 लाख के लगभग हमारी बायोडाइवर्सिटी में स्पीसीज हैं। अगर हम बायोडाइवर्सिटी में एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स की 1.25 मिलियन एक लगभग लगभग आइडिया रखा जाता है। और अगर हम प्लांट्स की बात करें तो 0.55 मिलियन, ये आइडिया है कि इतनी स्पीसीज हैं प्लांट और एनिमल की हम स्टडी कर चुके हैं बायोडाइवर्सिटी में। अगर हम बात करते हैं तो हर साल प्रत्येक ईयर, एवरी ईयर पंद्रह हजार न्यू स्पीसीज की स्टडी होती है और हजारों स्पीसीज ऐसी भी होती हैं जिनकी स्टडी नहीं हो पाती है। अब हम बायोडाइवर्सिटी करने के साथ साथ उनके बारे में जानेंगे। बायोडाइवर्सिटी को क्या है सबको जानना, उनको पहचान कराना। अब पहचान करने के लिए आपको पता है सब एरिया में अगर लोकल नेम की बात की जाए तो लोकल नेम सबके अलग अलग होते हैं भाई, सब कुछ अलग अलग होता है, कहीं पर किसी नाम से, कहीं किसी नाम से। लेकिन उससे पहले अगर हम बात करते हैं इनको एक सिस्टमेटिक्स की फॉर्म में अगर इनको हम स्टडी करें तो बेटर होता है। कैसे? सिस्टमेटिक का मतलब होता है, अगर हम लैटिन वर्ड से लिया गया सिस्टेमा, और सिस्टेमा का मतलब होता है सीक्वेंस या ऑर्डर। जब हम किसी ऑर्गेनिज्म की सिस्टमेटिक या ऑर्डर से हम या डाइवर्सिटी में ऑर्डर या सीक्वेंस से स्टडी करते हैं वो सिस्टेमा होता है। सिस्टेमा के लिए है क्लासिफिकेशन जरूरी है। क्लासिफिकेशन क्या होता है? Grouping of organism. चलो इससे पहले हम बात करते हैं, चलो क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन समझ में आया कि ग्रुप करना या किसी भी ऑर्गेनिज्म को ग्रुपिंग देना, एक वर्ग देना कि उसे इस ग्रुप में रखा जाता है, वो क्लासिफिकेशन होता है। अब देखते हैं हम नोमेनक्लेचर की बात। भाई क्लासिफिकेशन करने के लिए हमें नोमेनक्लेचर चाहिए, भाई किसी ना किसी को एक विशेष नाम से जानना चाहिए। आप ये नहीं कह सकते सर लोकल नाम से क्यों नहीं जान सकते हैं, क्योंकि लोकल नाम और वर्ल्ड में कोई पर्टिकुलर नेम नहीं होता है। अब हम बात करते हैं चलो अपने यहाँ पर लौकी की, तो हमारे यहाँ लौकी बोलते हैं, कहीं लौका बोलते हैं, कहीं कद्दू बोलते हैं, कहीं घिया बोलते हैं, ये सब कॉमन नाम है। अब कॉमन नेम से तो किसी को नहीं जाना जा सकता। अब उसके लिए हमें एक पर्टिकुलर नेम देना होता है, जैसे साइंटिफिक नेम बोलते हैं, और साइंटिफिक नेम को करने के लिए एक वर्ड दिया गया है जिसे बोला जाता है नोमेनक्लेचर। क्या बोला जाता है? नोमेनक्लेचर। इसमें दे रखा है naming of living organism, particular organism such that a particular organism. ठीक है, किसी भी ऑर्गेनिज्म को नेमिंग दी जाती है living organism, same name all over the world, जिसे पूरी दुनिया में उसी वर्ड से ही जाना जाता है, उसका कोई दूसरा नाम नहीं होता उसी एनिमल का, वो उसको पूरी दुनिया में उसी नाम से जाना जाता है, उसे बोला जाता है नोमेनक्लेचर। अब नोमेनक्लेचर करने के लिए आपको पता ही है कैसे कैसे नोमेनक्लेचर किया जाता है। भाई उसको करेक्टर्स देखे जाएँगे, उसकी आइडेंटिफिकेशन किया जाएगा। अब ऐसे तो नाम, नाम दे सकते हम, कहाँ से बिलोंग कर रहा है, कैसे बिलोंग कर रहा है, जब तक उसकी पूरी दुनिया नहीं जानेंगे तब हम उसको नामकरण नहीं दे सकते। उसके लिए हमें आइडेंटिफिकेशन जरूरी होता है। क्या जरूरी होता है? आइडेंटिफिकेशन। आपको पता है किसी भी ऑर्गेनिज्म को नॉमेनक्लेचर नेमिंग देने से पहले उसकी करेक्टली डिस्क्राइब कर लिया जाता है, उसको पूरी जानकारी प्राप्त कर ली जाती है, उसके कैसे करेक्टरिस्टिक हैं। आप कहने लगे सर आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन क्या है? देखो अब आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा ट्रिप्लोब्लास्टिक। आपको मैंने मान लिया कोई एक्स ऑर्गेनिज्म है, मान लेते हैं कोई एक्स जो हमारे लिए अननोन है। अब उसको आइडेंटिफाई करना है। देखो आइडेंटिफाई कैसे, हमने इसकी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट देखा तो ये निकला ट्रिप्लोब्लास्टिक। क्या निकला? ट्रिप्लोब्लास्टिक। अब कहने लगो सर ये ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गया, तो आप कहोगे सर पोरीफेरा भी नहीं है ट्रिप्लोब्लास्टिक, सिलेंट्रेटा भी नहीं है और टीनोफोरा भी नहीं है, हाँ प्लेटी हेलमिंथस जरूर है। अब दूसरा वर्ड आपने एक तो करेक्टर ये आइडेंटिफाई कर लिया, अब दूसरा करेक्टरिस्टिक आपने ये आइडेंटिफाई कर लिया कि ये है सीलोमेट, सीलोम प्रेजेंट। अब कहने लगो सर ये सीलोम तो न तो इसमें होते पोरीफेरा में, न सीलेंट्रेटा में, न टीनोफोरा में, न ही प्लेटी हेलमिंथस, क्योंकि प्लेटी हेलमिंथस में तो ट्रू सीलोम होते हैं। अब तुरंत आप आइडिया लगाओगे सर ये सीलोम जो होते हैं एनेलिडा में होते हैं, तो एक और करेक्टरिस्टिक हो गया आपका। अब तीसरी बात आती है कि सर इस, फिर उसकी स्टडी करी हमने और हमने उसके बारे में जाना, करेक्टर्स के बारे में, उसमें एक्सक्रीशन जो होता है वो नेफ्रीडिया के द्वारा होता है। किसके द्वारा? नेफ्रीडिया के द्वारा। अब आपका जो दिमाग दौड़ा तो आपने सोचा कि ये जो होता है प्लेटी हेलमिंथस में तो फ्लेम सेल होती हैं एक्सक्रीशन के लिए। अब देखते हैं कि ये किसमें होता है एक्सक्रीशन बाई नेफ्रीडिया, तो आपने तुरंत आइडिया लगाया सर ये किसमें होती है, एनेलिडा में होती है, तो ये ऑर्गेनिज्म एनेलिडा से बिलोंग करता है। ये एक आइडेंटिफिकेशन हो गई। अब उसके लिए उसके करेक्टर्स हमने जान लिए, अब उसको हम क्या दे सकते हैं, नेमिंग दे सकते हैं, नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं, क्योंकि नॉमेनक्लेचर जो होता है अननोन और नॉन को जानकर कि ये नॉन है, उससे देखा जाएगा वो नॉन है मतलब कि हम उस ऑर्गेनिज्म जानते हैं। अब उसके बेसिस पे सिमिलरिटीज और डिसिमिलरिटीज के आधार पर उसे आइडेंटिफिकेशन हमने क्लासिफिकेशन करते हैं, क्योंकि नॉमेनक्लेचर तभी मिलेगा तब उसको हम क्लासिफाई, उसका आइडेंटिफाई करेंगे, उसको पहचान करेंगे। क्लियर है? अब नॉमेनक्लेचर के लिए अब आपको ये पता है कि ऐसे तो नाम नहीं दिए जा सकते भाई। आप कहने लगो सर हम ऐसे ही नाम दे दें नॉमेनक्लेचर में। देखो कॉमन नाम या वर्नाक्यूलर, देखो कॉमन नाम को वर्नाक्यूलर नेम भी बोल देते हैं, ये याद रखना है आपको। कॉमन नेम को वर्नाक्यूलर नेम भी बोल देते हैं, सबके कॉमन नेम या वर्नाक्यूलर नेम दस बीस तरह के होते हैं, पाँच सात तरह के होते हैं, लेकिन साइंटिफिक नेम जो होता है वो एक ही होता है। जैसे हम अब देखो, देखो साइंटिफिक नेम करने के लिए हमें क्या करना है, देखो scientific name are the based of agree principle और क्राइटेरिया। देखो साइंटिफिक नेम के लिए कुछ सिद्धांत या कुछ क्राइटेरिया होते हैं जिसके बेसिस पे हम उसे साइंटिफिक नेम दे सकते हैं। भाई कुछ क्राइटेरिया रखे गए हैं, ऐसे तो नहीं हर किसी को हर तरह का नाम दे दिया जाए। अब देखो इंटरनेशनल कोड ऑफ और बॉटनिकल नोमेनक्लेचर। अब बॉटनिकल नोमेनक्लेचर है मतलब कि इसके द्वारा ही हम प्लांट को ने, नेमिंग दी जाती है, नोमेनक्लेचर किया जाता है। दूसरा वर्ड है international code of zoological nomenclature. इसके बेसिस पे हम एनिमल को नेम दे सकते हैं। क्लियर है? इसके बाद जब हम इनका नोमेनक्लेचर करेंगे तो साइंटिफिक नेम मैंने अभी बताया था, scientific name ensure that each organism has only one name. जितने भी ऑर्गेनिज्म का एक ही साइंटिफिक नेम है। क्लियर है ना? इसके बाद बात करते हैं अब साइंटिफिक नेम जो होता है पूरी यूनिवर्स में एक ही उससे जाना जाता, मतलब यूनिवर्सली मतलब कि मूल रूप से सभी को एक ही नाम से जाना जाता है। अब देखो साइंटिफिक नेम जो होते हैं उनको दो कंपोनेंट में बांटा गया है। कितने कंपोनेंट में? टू कंपोनेंट, एक जेनरिक नेम और एक epi sorry specific epithet. Generic मतलब जीनस और स्पेसिफिक एपिथेट मतलब स्पीसीज। इनको दो भागों में, दो कंपोनेंट में बांटा गया है। ये याद रखना है आपको। अल्फाबेटिकली बारह से तीन वर्ड के लगभग हम तीन से बारह वर्ड अल्फाबेट यूज कर सकते हैं हम। चलो ये दो जब नाम दिए हैं जेनरिक और स्पेसिफिक एपिथेट जो बोला है, इसको बायोनोमियल नोमेनक्लेचर में भी कहा जाता है। इन दो कंपोनेंट को क्या बोला गया है? बायोनोमियल नोमेनक्लेचर। ये जो था ये दिया था किसने? लीनियस ने। किसने दिया था ये? कैरलस लीनियस ने। उसने बताया कि किसी भी ऑर्गेनिज्म को जेनरिक नेम या स्पेसिफिक एपिथेट दिया जाएगा साइंटिफिक नेम के लिए। क्लियर है? इसके बाद देखते हैं हम, ये आपको पता चल गया, the naming system using two word, दो वर्ड का यूज होता है नेमिंग के लिए। जैसे बात करते हैं मैंगो की, मैंगो को नाम से जाना जाता है Mangifera indica. Mangifera is the genus, indica मतलब कि स्पीसीज। क्लियर है? अगर आपसे पूछा जाए टाइगर का तो क्या बोलते हो? Panthera tigris, Panthera is genus और स्पीसीज नेम क्या है? टिग्रिस। अब आपको बोला जाए मेढक का तो क्या बोलोगे फ्रॉग का? Rana tigrina. Rana is the कैसा स्पीसीज नेम और genus is the, sorry Rana is the genus name और स्पीसीज नेम क्या है? टिग्रीना। अब देखो इनके लिए कुछ क्राइटेरिया रखा गया, कुछ रूल्स रखे गए हैं जिसके आधार पर हम नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं। आपको ये पता है पहले, इससे पहले biological name generally in Latin, याद रखना किससे लिया जाता है, वो लैटिन वर्ड से लिया जाता है। क्लियर है? और लिखा किसमें जाता है? इटैलिक में, इटैलिक लैंग्वेज में लिखा जाता है। क्लियर हो गया? किसी भी वर्ड की ओरिजिन लैटिन वर्ड से होती है और उसको राइट किसमें किया जाता है? इटैलिक में। फर्स्ट एज जो होता है वो जीनस रिप्रेजेंट करता है, याद रखना क्या करता है? जीनस। और सेकंड कंपोनेंट जो होता है वो क्या करता है? स्पेसिफिक एपिथेट करता है, मतलब कि स्पीसीज नेम होता है। नंबर नेक्स्ट, उसको हैंड राइटिंग में हम कैसे लिख सकते हैं? दोनों को अलग-अलग लिखेंगे लेकिन सेपरेटली अंडरलाइन करेंगे। क्लियर है? इसके बाद the first denoted the genus start capital letter, याद रखना जो जीनस नेम होता है वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है, जबकि स्पीसीज नेम जो होता है वो स्मॉल लेटर से प्राप्त होता है। जैसे मैग्नीफेरा जीनस नेम है, मैग्नीफेरा में एम किससे स्टार्ट है? कैपिटल लेटर से, और आई जो है स्पीसीज का वो स्मॉल लेटर से। चलो अब हमने ये तो पढ़ लिया। इसके बारे में क्लासिफिकेशन मैंने अभी बताया था। क्लासिफिकेशन मतलब क्या होता है? किसी भी ऑर्गेनिज्म को ग्रुप करना या किसी को ग्रुपिंग में ग्रुपिंग करना है, ग्रुप देना। देखो classification is the process anything is group into convenient categories. Clear है? कैटेगरीज में उसे ग्रुपिंग करना वो क्या कहलाता है? क्लासिफिकेशन। क्लियर है? अब क्लासिफिकेशन देखो, ग्रुपिंग कैसे।
क्लासिफिकेशन से पता चल गया किसी भी ऑर्गेनिज्म को ग्रुपिंग करना, उसको ग्रुप में बांटना, वो क्लासिफिकेशन होता है। रिपीट करते हैं, classification is the process by which anything is grouped into convenient category based on some easily observable characteristic. अब क्लासिफिकेशन किसी सिमिलरिटीज या डिसिमिलरिटीज के आधार पर किया जाता है। Is clear. इसके बाद आता है आपका फॉर एग्जांपल, देखो अब किसके बाद आता है टैक्सा। क्या आता है? टैक्सा। टैक्सा जो होता है एक बोल सकते हैं कैटेगरी कि आप बोल सकते हैं अगर डॉग को लिया गया है तो डॉग को मैमल्स में लिया गया है, मैमल्स से किधर से एनिमल, किसका पार्ट है ये एनिमल। और ये क्या है एक टैक्सा ग्रुप, मतलब कि अब बात करते हैं हम कैट की, कैट मैमल से बिलोंग करती है, वीट राइस प्लांट से बिलोंग करते हैं। क्लियर। इसके बाद ये डिफरेंट, अब देखो इसमें दे रखा है recognise that taxa can indicate category, किसी भी कैटेगरी को जो इंडिकेट करता है, क्लियर, वो टैक्सा होता है। इसमें दे रखा है scientific term, scientific term of these categories. अगर किसी भी कैटेगरीज को साइंटिफिक टर्म के हिसाब से देखा जाए तो उसे टैक्सा बोलते हैं। अब देखो इसमें different level, plants also form a taxa, clear है। वीट is, wheat भी क्या है, एक टैक्सा है, क्लियर है। एनिमल मैमल्स होता है, डॉग्स मैमल्स से होता है। देखो एनिमल्स में मैमल्स होते हैं और मैमल्स में डॉग्स आते हैं, ये क्या है, ये सब टैक्सा हैं। क्या है ये सब टैक्सा। Is that clear. अब देखो कैसे करेक्टरिस्टिक देखते हैं, external and internal structure along with structure of cell, development process and ecological formation of organism, ये इन सभी की आवश्यकता होती है टैक्सोनॉमिक स्टडी के लिए, क्योंकि डिफरेंट करेक्टरिस्टिक की रिक्वायरमेंट होती है किसके लिए? टैक्सोनॉमिक स्टडी के लिए। आपने पढ़ा करेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, ये सब प्रोसेस जरूरी हैं किसके लिए? बेसिक टू द टैक्सोनॉमी। किसके लिए? टैक्सोनॉमी, क्योंकि उनको टैक्सोनॉमी तभी की जा सकती है, उनको ग्रुपिंग में तभी स्टडी की जा सकती है जब उनके बारे में हमें करेक्टर क्या पता हो, उनकी आइडेंटिफिकेशन हो, क्लासिफिकेशन पता हो, उनका नाम पता हो। क्लियर? इसके बाद बात करते, मैंने पहले ही बताया था सिस्टमेटिक क्या होता है। सिस्टमेटिक मतलब कि जिसमें जितने भी एनिमल हैं उनका क्लासिफिकेशन, उनके बारे में जानना, वो सिस्टमेटिक अरेंजमेंट होना, किसी भी ऑर्गन ऑर्डरली सिक्वेंसली अरेंज होना, वो सिस्टमेटिक है। और सिस्टमेटिक जो थी एक आ, बोल सकते हैं कैरोलस लीनियस ने एक अपनी बुक थी सिस्टेमा नेचर, उसमें फोर हंड्रेड थ्री थर्टी सिक्स लगभग लगभग स्पीसीज को डिफाइन किया था उस बुक में। किसने? कैरोलस लीनियस ने। और सिस्टमा मतलब कि मैंने बताया था क्या होता है, ऑर्डरली या सिक्वेंसली होना, क्या होना, ऑर्डरली या सिक्वेंसली। क्लियर? और ये जो सिस्टमेटिक जो होता है वो हमें दिखाता है किसे कैसे ऑर्गेनिज्म कहाँ से कैसे कैसे डेवलप हुआ, उनके क्या रिलेशनशिप हैं। रिलेशनशिप मतलब इवोल्यूशनरी, कहाँ इनका जेनेटिक मटेरियल कहाँ तक अटैचमेंट है, कितना सिमिलर है, उसी बेसिस पे इसमें दे रखा है systematic takes into account evolutionary relationship between organism. Organism के बीच में जो इवोल्यूशनरी जैसे जैसे इवोल्यूशन हुआ है, कैसे देखो, सबसे पहले बोल सकते हैं एम्फीबियन, रेप्टाइल्स, एवीज, मैमल्स, इस तरीके से इवोल्यूशन हुआ है, उससे हम इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप जो होती है वो हम सिस्टमेटिक रूप से ही पढ़ते हैं। Is that clear?